शिल्पिना कल्पितं लिंगं मन्त्रेण स्थापितं च यत् प्रतिष्ठितं प्राकृतं हि प्राकृतैश्वर्यभोगदम्। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने शनिवार के कार्यक्रम में। आज आपसे चर्चा करने वाला हूं बेसिकली जन्म कुंडली के 5 ऐसे सिद्धांत जो आप लोगों को ज्योतिष के मर्म को समझने में बड़ी मदद करने वाला है। इससे पहले पूर्व में मैंने परसों दिन शनिदेव का मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक विभिन्न राशियों में बैठने का फल कैसा होता है उसके ऊपर एक विस्तृत कार्यक्रम बनाया था 40 से 41 मिनट का। उसे आप लोग अगर नहीं देखे हैं तो जाकर के बिल्कुल देख लीजिए। इससे आपको शनिदेव को समझने में बड़ी मदद मिलेगी। और वो निश्चित रूप से बड़ी अच्छी बात यह भी है उस कार्यक्रम की कि जितने लोगों ने वो कार्यक्रम देखा और जितनी प्रतिक्रियाएं आई उसमें से लगभग लोगों ने, मतलब 80 to 90% लोगों ने ये बात कही कि पंडित जी आपने जैसा कहा है वैसा ही घटित होता है या वैसा ही देखने को मिलता है। इससे हम अपने व्यक्तित्व, अपने व्यवहार, अपने जीवन में लाभ और हानि को समझ पाते हैं। कार्यक्रम शेयर भी करना चाहिए और जय श्री कृष्ण अवश्य लिखने के साथ अपना डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस लिखें और कल शाम को रविवार का कार्यक्रम बिल्कुल देख लेना चाहिए। आइए विषय पे लेके आता हूं। कार्यक्रम के आरंभ में जो मैंने श्लोक पढ़ा है उसका अर्थ अंतिम में बताऊंगा और ज्योतिष के 5 नवीनतम और पुरातन सिद्धांत, जिसमें से पहला सिद्धांत ये है। शास्त्र कहता है, वो क्या कहता है वो बाद में बताएंगे, पर पहले परिस्थिति को समझते हैं। अगर कोई व्यक्ति जो आपके पास रुग्ण शरीर लेकर के आता है या कोई बीमारी से युक्त है या उसको बहुत सारी लंबी बीमारियां उसको परेशान कर रही हैं या रोग से संबंधित अगर प्रश्न है, तो फिर हम उसकी कुंडली में क्या देखेंगे कि उसकी कुंडली के रोगेश कहाँ है, उसकी कुंडली के छठवें भाव षष्ठेश का संबंध शनि मंगल राहु केतु से है क्या, या फिर चंद्रमा कैसे हैं। सबसे पहले तो चंद्रमा को ही देखेंगे, इम्यून के कारक हैं। सूर्य को देखेंगे, अष्टम भाव को देखेंगे, द्वितीय भाव को भी देखेंगे। पर अगर ये सारे भाव ठीक बने हुए हैं और फिर भी अगर जातक की कुंडली में या व्यक्ति का जो जीवन है वो रोग से जूझता हुआ दिखाई दे रहा है, तो ये सारे सिद्धांत तो फिर फेल हो जाएंगे। फिर तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि बच्चा क्यों बीमार है या व्यक्ति क्यों रोगों से परेशान है। तो सिद्धांत कहता है, उसमें शास्त्र की बात आई कि अगर उस व्यक्ति की कुंडली में, अगर उस जातक की कुंडली में सूर्य के ऊपर जहां भी सूर्य बैठे हैं और अगर उस पे शनि और मंगल, सिर्फ ग्रह को देखना है, कोई भाव और कोई ग्रह, एकमात्र चंद्रमा या सूर्य नहीं, अगर सिर्फ सूर्य के ऊपर उस जातक की कुंडली में शनि और मंगल जैसे दो पापक ग्रह की दृष्टि होगी तो वो जातक आजीवन बीमार रहने वाला होता है। ये पहला सिद्धांत। इसी में दूसरा सिद्धांत, जो पहले ही सिद्धांत के अंतर्गत दूसरा है, कि अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में चंद्रमा के ऊपर मंगल और राहु या शनि जैसे तीन पापक ग्रह की दृष्टि पड़ जाती हो और उसके चंद्रमा के ऊपर गुरु, शुक्र या बुध जैसे ग्रहों की दृष्टि नहीं पड़ती हो तो वो व्यक्ति कुछ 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 दिनों पे बीमार होता रहता है। सूर्य के ऊपर अगर मंगल और शनि की दृष्टि जाएगी तो वो निरंतर बीमार रहेगा, हमेशा उसको कुछ न कुछ हुआ रहेगा, बेड रिडन हो जाए, लंबे समय तक लंबी बीमारी हो जाए, यह सिद्धांत है। लेकिन अगर चंद्रमा के ऊपर सूर्य को छोड़ करके शनि, मंगल, राहु की दृष्टि पड़ती हो और उस पे गुरु, शुक्र और बुध की दृष्टि नहीं पड़ती हो तो वो व्यक्ति हर 15 दिन पे, हर 20 दिन पे, हर महीने 2 महीने पे उसको कुछ न कुछ बीमारी होती रहेगी और वो सदैव बीमारी के चपेट में आता रहता है। तो यहां चंद्रमा क्या हो गए, कुछ कुछ समय के अंतराल के बाद बीमारी देने वाले ग्रह बन गए, और सूर्य क्या हो गए, उसके प्रत्येक दिन को बीमार करने वाले ग्रह बन गए। सूर्य आत्मा के कारक होते हैं, उसके आत्मविश्वास के कारक होते हैं। ऐसी अवस्था में कि जब सूर्य के ऊपर शनि, मंगल और आदि पापक ग्रह की दृष्टि पड़ जाती है तो वो व्यक्ति मन से ही रोगी हो जाता है, उसकी आत्मा रुग्ण हो जाती है। वो ऐसा सोचता रहेगा कि नहीं मुझे कुछ ना कुछ हुआ है। उसका आत्मविश्वास अपने स्वास्थ्य के प्रति सकारात्मक भाव लेकर बढ़ने वाला रहेगा ही नहीं। इस तरीके की चीजें ये जन्म कुंडली में ज्योतिष का पहला सिद्धांत है जो आपको स्वास्थ्य से संबंधित चिंताओं पे आपका ध्यान लेके जाता है। अब इसका निदान क्या हो सकता है? तो क्या कहा कि अगर निदान की आवश्यकता है, स्वास्थ्य कमजोर है, तो सबसे पहले आपको अपने जन्म के नक्षत्र को समझना होगा कि आपके जन्म के नक्षत्र, मतलब जन्म का नक्षत्र कौन सा है, और उस नक्षत्र के स्वामी के देवता के आराधना के मात्र करने से, की आराधना करने से व्यक्ति को स्वास्थ्य से संबंधित समस्या में लाभ मिलता है। दूसरा, अपने जन्म दिवस के दिन, जो आपका जन्म दिवस है उसमें हिंदी माह से, जो भी हिंदी माह है उसमें और उस पक्ष में, कृष्ण पक्ष है कि शुक्ल पक्ष है, और उसके बाद वो तिथि कौन सी है, तिथि से निकट और आगे तो नक्षत्र कौन सा है, उसी नक्षत्र में दान करने से स्वास्थ्य से संबंधित समस्या का हल परमानेंटली धीरे धीरे निकलता रहता है। तीसरा शास्त्र कहता है कि उसी जन्म दिवस पे व्यक्ति से तुला दान करवाना चाहिए। किसी गौशाला में जाकर के अपने वजन के बराबर संकल्प लेकर के ब्राह्मणों के द्वारा अगर आप तुलादान करते हैं तो आपके स्वास्थ्य से संबंधित लंबी बीमारी तुरंत समाप्त हो जाती है। ये तीन उपाय, ये ज्योतिष का पहला सिद्धांत जो आपके स्वास्थ्य के बारे में आपका प्रेडिक्शन करता है। अब मैं आपका ध्यान दूसरे सिद्धांत पे लेके आता हूं जिसको सुन करके आप लोगों को बड़ा राहत मिल जाए कि अगर आपके जीवन में धन से संबंधित समस्या है या कई बार ये समझ नहीं पा रहे हैं कि मुझे किस दिशा में धन कमाने जाना चाहिए या कब धन कमाने निकलना चाहिए, तो आपको आपके पास आपकी कुंडली होनी चाहिए। उसमें आपको महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर, सूक्ष्मांतर, प्राणांतर तक का वर्ग निकाल लीजिए कि कब कौन सी दशा चल रही है। उसके बाद आपको यह देखना चाहिए कि आपकी कुंडली का दिग्बली ग्रह कौन सा है, है ना। जैसे गुरु और बुध lagn में बली होते हैं, सूर्य भी पूरब दिशा में, lagn पूरब दिशा है तो वो बली हैं। दशम स्थान में सूर्य और मंगल दिग्बली होते हैं। चतुर्थ स्थान में शुक्र और चंद्रमा दिग्बली होते हैं और सप्तम स्थान में शनि बली होते हैं। तो हमें अब जब कभी भी धन से संबंधित कोई दिशा का चयन करना हो, किस दिशा में व्यापार करने जाएं, किस दिशा में नौकरी ढूंढने जाएं, तो अगर जो आपके ऊपर दशा चल रही है और कोई ग्रह जो बलवान है, जैसे मान लीजिए गुरु की दशा चल रही है और आपकी कुंडली में सूर्य बलवान है, दिग्बली होकर के दशम स्थान में बैठे हैं, या शनि बलवान है, दिग्बली होकर के सप्तम स्थान में बैठे हैं, या चंद्रमा बलवान है, शुक्र बलवान है, दिग्बली होकर के चौथे स्थान में बैठे हैं और चल रही है गुरु की दशा। अब हमारे सामने ये यक्ष प्रश्न बन जाता है कि मुझे किस दिशा में धन कमाने जाना चाहिए या कौन सी दशा में धन कमाने निकलना चाहिए। तो दशा चल रही है गुरु की, तो अंतर्दशा देखेंगे, प्रत्यंतर देखेंगे, सूक्ष्मांतर देखेंगे, प्राणांतर देखेंगे। अगर प्राणांतर में जो ग्रह आपकी कुंडली का दिग्बली ग्रह है, उस ग्रह की दिशा में अगर आप धन कमाने उस दिशा में जाएंगे, सूर्य पूरब, शुक्र दक्षिण और पूरब, उत्तर दिशा बुध का होता है, दक्षिण दिशा मंगल का होता है, है ना। वायव्य कोण चंद्रमा का होता है, उत्तर दिशा बुध का होता है, नैऋत्य कोण राहु केतु का होता है, उसके बाद पश्चिम दिशा शनि का होता है, पूरब और उत्तर ईशान कोण देवगुरु बृहस्पति का होता है। तो उस महादशा, अंतरदशा, सूक्ष्मांतर और प्राणांतर में जिस ग्रह का प्राणांतर चल रहा हो, अगर वो ग्रह आपकी कुंडली में उस दिशा में बैठा हो, शुक्र चंद्रमा उत्तर में दिग्बली होकर के, lagn में बुध गुरु दिग्बली होते हैं, दशम में सूर्य मंगल दिग्बली होते हैं, सप्तम में शनि दिग्बली होते हैं, उस दिशा में अगर वो ग्रह बलवान हो और उसी ग्रह का प्राणांतर चल रहा हो, तो आप उस दिशा में धन कमाने जाएंगे तो आपको धन लाभ होगा। या हमें बेसिकली मान के चलते हैं कि हमें कोई काम करने जाना है, तो हमें ये बात समझनी है कि मुझे कब यात्रा पे निकलना है या कब मुझे डील पूरी करने के लिए आगे बढ़ना है। तो जो ग्रह आपकी कुंडली में बलवान होके बैठा है, कोई भी ग्रह बलवान होके बैठा है और उस ग्रह की दशा में, उसी ग्रह की दिशा में एक दशा हो गई प्राणांतर सूक्ष्मांतर वाली, और उसी ग्रह की दिशा हो गई, उस दिशा काल में अगर आप जाते हैं उसी दिशा में तो आपको सफलता मिल जाती है। इसमें दो और सिद्धांत होंगे जिसमें ग्रह की दिशा देख करके हम उस दिशा में धन कमाने जाते हैं। जैसे पूरब में बुध और गुरु हो गए तो हमें पूर्व दिशा में गुरु की अंतर्दशा या बुध की अंतर्दशा या बुध की महादशा या गुरु की महादशा में पूरब दिशा में धन कमाने जाएंगे तो सफलता मिलेगी। दक्षिण दिशा में अगर आपकी कुंडली में सूर्य और मंगल बैठे हैं और अगर सूर्य और मंगल का अंतर प्राणांतर सूक्ष्मांतर आता है, तो अगर हम सूर्य और मंगल की दशा में दक्षिण दिशा में धन कमाने जाते हैं तो हमें सफलता मिल जाएगी, है ना। ये दूसरा हो गया। तीसरा, अगर हमारी कुंडली में शनि सप्तम स्थान में बलवान होकर बैठे हैं और अगर हम पश्चिम दिशा में धन कमाने जाते हैं तो हमें सफलता ज्यादा मिलेगी। और अगर हमारी कुंडली में शुक्र और चंद्रमा चतुर्थ स्थान में उत्तर दिशा में बैठे हैं और अगर हम धन कमाने के लिए उत्तर दिशा में जाते हैं तो हमें सफलता ज्यादा मिलेगी। मतलब क्या है कि दिग्बली ग्रह की दिशा में जो ग्रह जिस दिशा में बलवान होता है, दिग्बली होता है, उस दिशा में अगर हम धन कमाने जाएंगे तो हमें सफलता निश्चित रूप से मिलेगी और वहां से हमें धन की प्राप्ति भी होती है।
है ना। ये दूसरे सिद्धांत में दो सिद्धांत लागू हो गए जो निश्चित रूप से आपको अपनी कुंडली में देखने पे समझ में आ जाएंगे। अब आइए तीसरे सिद्धांत पे लेके आता हूं। शास्त्र कहता है कि शुक्र और चंद्रमा ये दो ग्रह ऐसे हैं जो सम संख्या की राशि में अगर बैठे हैं तो ये वैसे भी बली हो जाते हैं। किसी भी भाव में बस सम संख्या की राशि में बैठने चाहिए। 2, 4, 6, 8 और 10 अगर ये बैठे हैं और सम संख्या की राशि में बैठे हैं, 12वें में भी बैठे हैं और सम संख्या में बैठे हैं, तो इनके पास बल प्राप्त होता रहता है। इनके बल की वृद्धि और घटोतरी इस बात पे लागू होगी कि वो पक्षबल से कितने बलवान हैं, वो शुभ ग्रह की दृष्टि से कितने बलवान हैं। आप समझ रहे होंगे। मान लीजिए 12वें भाव में शुक्र नीच के हो गए, ठीक है, तो समसंख्या की राशि में बैठ गए, तो ये बलवान हो गए क्योंकि समसंख्या की राशि में बैठे हैं। लेकिन इनके बलवती होने की स्थिति और कब और भी ज्यादा प्रचुर हो जाएगी, जब इस पे गुरु की दृष्टि पड़ जाए, है ना, या उस पे चंद्रमा की दृष्टि पड़ जाए, तो ये और इनके बलवान होने की स्थिति और भी ज्यादा मजबूत हो जाएगी। ऐसा तो अगर 12वें भाव में या कोई भी भाव में अगर 2, 4, 6, 8, 10 और 12 नंबर की राशि में शुक्र और चंद्रमा बैठे हैं और उस पे किसी शुभ ग्रह की दृष्टि है तो वो उत्तरोत्तर बलवान होंगे। और अगर दृष्टि नहीं भी है और सिर्फ समसंख्या की राशि में बैठे हैं तो ये ग्रह आपको धन देगा, सुखी बनाएगा, मानसिक शांति प्रदान करने वाला, माता पिता सबसे प्रेम संबंध रखने वाला, सबका हित चिंतक और धर्माचरण करने वाला दानी होता है। ऐसा ये तीसरा सिद्धांत है। अब चौथे सिद्धांत पे लेके आता हूं। उसमें शास्त्रकार लिखते हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा, बड़ा अच्छी बात है कि अगर lagn पे गुरु और शुक्र की दृष्टि पड़ जाएगी तो व्यक्ति चाहे ब्राह्मण कुल में जन्मा हो, चाहे क्षत्रिय हो, चाहे वैश्य हो, चाहे शूद्र हो, अगर इन चारों कुलों में से किसी में भी जातक का जन्म हुआ है और उस पे गुरु और शुक्र की दृष्टि पड़ेगी तो व्यक्ति अगर चाहे शूद्र कुल में भी जन्म होगा ना, तो वो ब्राह्मणों की भांति व्यवहार करने वाला होगा, ब्राह्मणों की भांति व्यवहार करने वाला। अब वो धर्म को समझने वाला। कई बार आपने देखा होगा कि जैसे कोई भी एक ऐसा आप उदाहरण देख सकते हैं, आपके आसपास मिल जाएगा कि जैसे मैं सुधीर भैया की बात करता हूं, अभी 2-3 दिन पहले मैंने उन पर एक कार्यक्रम बनाया था जिनकी मृत्यु हो गई, हमारे गांव में थे। तो जीवन भर वो सैनिक में रहे, मतलब आर्मी में थे, पर पान तक नहीं खाते थे, शराब की बात तो दूर, चाय भी नहीं पीते थे और बिल्कुल मांस भक्षण भी नहीं करते थे। तो कहने का क्या अर्थ है कि हो सकता है मैंने उनकी कुंडली नहीं देखी, पर संभव हो सकता है कि उनकी कुंडली के lagn को गुरु और शुक्र देख रहे होंगे, इस वजह से वो क्षत्रिय कुल में, क्षत्रिय वर्ण में जन्मे होने के बावजूद भी ब्राह्मणों के जैसे थे।
है ना। तो आपके आसपास अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो क्षत्रिय है, वैश्य है, शूद्र है, लेकिन वो ब्राह्मणों की तरह अपने दिनचर्या को चलाने वाला है, ब्राह्मणों की भांति व्यवहार करने वाला है, या ब्राह्मणों की तरह अपना सब कुछ जीवन बिता रहा है, शुद्ध सात्विक और बिल्कुल भक्ष्याभक्ष्य के सिद्धांत को जानने वाला है, अपनाने वाला है, तो हो सकता है कि उसकी कुंडली भले हो या ना हो, पर उसके कुंडली के समय पे जो ग्रह बने होंगे उसमें lagn पे गुरु और शुक्र की दृष्टि पड़ती हो। समझ रहे होंगे कि अगर किसी भी जातक की कुंडली के lagn पे गुरु और शुक्र की दृष्टि जा रही है तो व्यक्ति चाहे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र किसी भी कुल में जन्मा हो, वो ब्राह्मणों की भांति ही व्यवहार करने वाला होगा। उसके रहन सहन में, उसके जीवन के तरीके में, जीने के सलीके में आप ब्राह्मण की परछाई देख लेंगे। ठीक उसी तरीके से अगर lagn पे सूर्य और मंगल की दृष्टि पड़ जाएगी तो व्यक्ति चाहे ब्राह्मण कुल में हो, चाहे वैश्य में हो, चाहे शूद्र में हो, उसके अंदर क्षत्रियत्व का गुण धर्म देखने को मिल जाता है। लड़ाका हो जाए, पराक्रमी हो जाए, हठी हो जाए, रौबदार हो जाए, शरीर विशालकाय हो जाए, भुजाओं का बलिष्ठ हो जाए, ऐसा मतलब lagn पे अगर सूर्य और मंगल की दृष्टि पड़ जाए तो फुर्तीला है, समाज का रक्षक है, अस्त्र शस्त्र में उसकी दिशा बड़ी अच्छी होती है, जानकारी रखने वाला होता है और सबकी सुरक्षा करने में उसकी बुद्धि चलती है। तो अगर किसी व्यक्ति को आपने देखा है जो किसी भी कुल में जन्मा है, मान लीजिए ब्राह्मणी है, और अगर उसकी कुंडली के lagn पे सूर्य और मंगल की दृष्टि पड़ रही होगी या पड़ रही है, तो व्यक्ति क्षत्रियों की भांति व्यवहार करने वाला होता है। तीसरा सिद्धांत कहता है कि अगर lagn पे चंद्रमा की दृष्टि पड़ गई, मान लीजिए किसी व्यक्ति की कुंडली में lagn पे चंद्रमा की दृष्टि पड़ जाती है, तो वो व्यक्ति अब ब्राह्मण कुल में रहे, चाहे क्षत्रिय रहे, चाहे शूद्र रहे, अब वो वैश्य की भांति व्यवहार करने वाला हो जाएगा। सदैव धन के इर्द गिर्द घूमने वाला, धन के पीछे भागने वाला, धन इकट्ठा करने वाला और धनवान होता है। या ये कह सकते हैं कि उस व्यक्ति के व्यवहार में आप एक जो वैश्य कुल में जन्मे लोगों का जो व्यवहार होता है, जिसको आम बोलचाल में कहते हैं ना, जैसे कि वणिक है, व्यापारी है, मतलब बिजनेस माइंडसेट वाला है, तो हो सकता है कि उसकी कुंडली के lagn को चंद्रमा देखते हो, जिसके कारण उसके अंदर स्वभाव में, व्यवहार में, उसके जीवन जीने के तरीके में एक वैश्य का व्यवहार आ जाता है। ये चंद्रमा की दृष्टि के कारण होता है। चौथा कि अगर lagn पे बुध की दृष्टि पड़ रही है तो व्यक्ति ब्राह्मण होके भी शूद्र की भांति व्यवहार करने वाला, क्षत्रिय होकर के भी शूद्र की भांति व्यवहार करने वाला, वैश्य होकर के भी शूद्र की भांति व्यवहार करने वाला हो जाता है। मतलब वो बुध की दृष्टि के कारण एक जैसा नहीं है, या शूद्र जैसे होते हैं, थोड़े गंदे, सबके प्रति सेवा का भाव रखना, जो होते हैं ना, जो अब मैं उनकी परिभाषा अलग से क्या बताऊं, पर आप जैसे शूद्र को देख रहे हैं वैसे वो व्यवहार करने वाला हो जाता है अगर lagn को बुध की दृष्टि प्राप्त कर रही है तो, lagn पे बुध की दृष्टि जा रही है। और उसी में अगर शनि की दृष्टि lagn पे जाती होगी तो व्यक्ति किसी एक कुल का वर्ण का नहीं होता, वो ब्राह्मण भी है, वो क्षत्रिय भी है, वो वैश्य भी है और वो शूद्र भी है, वो चारों है। फिर वो थोड़ा दुखी है, वर्ण संकर हो जाता है। जैसे महाभारत में कर्ण को सूतपुत्र कहा गया है ना, सूतपुत्र कहा गया, तो वो क्यों थे? क्योंकि वो जन्म किसी और के गर्भ से हुआ, पालन पोषण किसी और से हुआ, तो वो संकरित हो गए या सूतपुत्र हो गए। कहने का अर्थ है कि उनमें सबका प्रभाव आ गया, क्षत्रिय भी हो गए, वैश्य भी हो गए, शूद्र भी हो गए, वैश्य भी हो गए। तो उस व्यक्ति की कुंडली में अगर lagn पे शनि की दृष्टि चली जाएगी तो वो व्यक्ति किसी एक का नहीं, वो बहुत सारे व्यवहार को दिखाने वाला हो जाता है। उसके अंदर ब्राह्मण का भी गुण है, उसके अंदर क्षत्रियों सी पराक्रमता भी है, वो वैश्य सा सबको साथ लेकर के चलने वाला भी है और धनवान भी है और शूद्र की भांति सबकी सेवा करने वाला भी है, विनयशील विनय संपन्न होता है, है ना। तो इस तरीके का व्यवहार, इसमें किसी भी को ऊंचा और किसी को नीचा कहने का कोई अर्थ नहीं है मेरा, सब बराबर, पर फिर भी ऐसा भाव देखने को दिख जाता है, है ना। ये चौथा सिद्धांत था। अब आपका ध्यान पांचवें सिद्धांत पे लेके आता हूं। पांचवा और अंतिम सिद्धांत जो है वो बड़ा ही विचित्र है और थोड़ा अजीब सा आप लोगों को सुनने में लगेगा कि अगर कुंडली में शनि देव योग कारक ग्रह होकर के भी या योग कारक ग्रह नहीं होकर के भी अगर कमजोर हैं या बहुत ज्यादा बलवान नहीं हैं तो भी हमें बहुत ज्यादा चिंतित नहीं होना चाहिए, क्योंकि शनि देव का बलवान हो जाना भी कई बार जातक के जीवन में दुखों को देने वाला हो जाता है। शनिदेव का कमजोर हो जाना भी, कुंडली में नीच का हो जाना भी कई बार जातक के जीवन में श्रेष्ठ लाभ देने वाला हो जाता है। क्लियर है? अब आइए, आरंभ में जो मैंने शिव पुराण का श्लोक पढ़ा था उसका अर्थ कहता है कि जो शिल्पिना कल्पितम लिंगम मंत्रेण स्थापितम चयत। हाँ, यहां पे बात कही कि किसी ब्राह्मण के द्वारा या महाधनी व्यक्ति या राजा के द्वारा किसी शिल्पकार से शिवलिंग का निर्माण कराकर मंत्रपूर्वक जिस लिंग की स्थापना की जाए वो शिवलिंग प्रतिष्ठित शिवलिंग होता है। उस शिवलिंग को क्या कहा जाता है? उस शिवलिंग को प्राकृत शिवलिंग कहा जाता है। क्लियर है? कुछ इसी तरीके से आज के इस कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।